Hey everyone, this is Supriya, welcome to our channel. Channel को सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियोज को लाइक करने के लिए और इतना सारा शेयर करने के लिए थैंक यू सो मच. अगर आपको भी mehndi लगाने का शौक है तो ये video आपके लिए है। आज मैं लेके आई हूँ कुछ ऐसे टिप्स जिससे आपकी mehndi बहुत ज़्यादा गहरी डीप रचेगी। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी mehndi ka ghol मैं कैसे बनाती हूँ जिससे कि mehndi डीप रचती है। उसके साथ साथ मैं आपको पांच टिप्स बताऊंगी जिसको कि mehndi लगाने से पहले और लगाने के बाद आपको फॉलो करना है। इससे आपकी mehndi बहुत ज़्यादा डीप रचेगी। अगर आप चाहते हैं आपकी mehndi का कलर अच्छा रचे तो उसके लिए किसी अच्छे क्वालिटी का mehndi का पाउडर खरीदें। घर में बनाया हुआ mehndi ka ghol मार्केट की कोन mehndi से बहुत अच्छा होता है। Mehndi के साथ साथ अच्छे क्वालिटी का नीलगिरी का तेल खरीदें और सब आपसे पूछते रह जाएंगे आपकी mehndi इतनी अच्छी कैसे रचती है। मुझे पर्सनली प्रकाश mehndi बहुत ज़्यादा पसंद है। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, आप इसको खरीद सकते हैं। तो चलिए mehndi ka ghol बनाते हैं। इससे पहले आपको कितना mehndi ka ghol बनाना है डिसाइड करें। उसके लिए जितना पानी चाहिए उससे थोड़ा ज़्यादा पानी लेके पानी को बॉईल करें। अब इसमें टू टीस्पून चाय पत्ती ऐड करें और इसको मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट तक बॉईल करें। उसके बाद इसमें ऐड करना है टू टेबलस्पून चीनी। चीनी ऐड करने के बाद एक मिनट तक इसको पकाएं जब तक चीनी अच्छी तरह से पानी में मिल जाए। अब इस लिक्विड से हम अपना mehndi ka ghol बनाएंगे, तो इसको छान लीजिए और ठंडा कर लीजिए। Mehndi बनाने के लिए आप प्लास्टिक का बाउल यूज करें, प्लास्टिक का स्पून यूज करें। Mehndi ka ghol बनाने के लिए आप प्लास्टिक का स्पून और बाउल यूज करें। मैं दो टेबलस्पून mehndi का पाउडर ले रही हूँ, इसमें कोई लम्प्स नहीं है। अगर आपकी mehndi में लम्प्स हैं तो आप उसको छान लें। थोड़ा थोड़ा लिक्विड मिला के इसका पेस्ट बनाना है। पेस्ट आपको थिक बनाना है क्योंकि बाद में आप इसको ज़रूरत के हिसाब से पतला बना सकते हैं। जब ये थिक सा पेस्ट बनके तैयार हो जाए, इसमें हमें कुछ तेल ऐड करने हैं। टू टेबलस्पून mehndi में वन टेबलस्पून नीलगिरी का तेल, उस हिसाब से आपको पेस्ट बनाना है। कोई अच्छे ब्रांड का नीलगिरी का तेल लें, उसको अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें आठ से दस बूंदे सरसों के तेल के ऐड करने हैं और इसको अच्छे से मिला लेना है। अगर आपके पास नीलगिरी का तेल नहीं है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट में सरसों का तेल ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दो से तीन मिनट तक हम इसको अच्छे से मिला लेंगे जैसे तेल पूरी तरह से mehndi में मिल जाए। उसके बाद हमें इसे एक एल्यूमिनियम फॉइल से ऐसे रैप करना है जैसे हवा बाहर से अंदर ना जा सके। अगर आपके पास एल्यूमिनियम फॉइल नहीं है तो आप पॉलीथीन का यूज करें। अब इसको इस तरह से मिनिमम दो घंटे के लिए रहने देना है। आप दो घंटे से ज़्यादा भी रख सकते हैं। दो घंटे के बाद आप इसको अप्लाई करें और कलर कैसा आता है कमेंट में शेयर करें। Mehndi को इस तरह से बनाने के साथ साथ अगर आप कुछ और बातों का ध्यान रखते हैं तो आपकी mehndi और ज़्यादा डीप रचेगी।
सबसे पहले ध्यान रखें, mehndi अप्लाई करने से पहले आपके हाथ बिल्कुल साफ हो, उसमें कोई तेल या क्रीम वगैरह ना लगा हो। आप mehndi लगाने से पहले हैंड वॉश कर लें। बेस्ट रिजल्ट के लिए भीम के साबुन से हैंड वॉश करें। mehndi अप्लाई करते वक्त ईयरबड को पास रखें ताकि कोई भी डिजाइन में अगर कुछ मिस्टेक हो जाए तो इमीडिएटली आप उसको इरेज कर सकते हैं। mehndi अप्लाई करने से पहले कॉटन में थोड़ा सा नीलगिरी का तेल लें, उसको पूरे हाथों में अप्लाई करें और फिर mehndi लगाएं। mehndi जब थोड़ा-थोड़ा सूख जाए उसके ऊपर नींबू चीनी का घोल लगाना है, ये तो आपको पता ही है, इसको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। नींबू पानी जब थोड़ा सा सूख जाए उसके ऊपर सरसों का तेल अप्लाई करना है। इसको पाँच छः घंटे के लिए रहने देना है। कोशिश करें रात के समय ही mehndi अप्लाई करें ताकि ये अच्छे से आपके हाथों में छः सात घंटा रह पाए। फिर mehndi को उतारने के बाद आप सरसों का तेल लगा सकते हैं या विक्स अप्लाई करें। लौंग को तवे के ऊपर रख के लौंग का धुआं भी ले सकते हैं, इससे कलर और अच्छा आता है। अब हाथ तो धोना ही पड़ता है, जब भी हाथ धोएं, हाथ धोने के बाद इमीडिएटली सरसों का तेल अप्लाई करें या विक्स अप्लाई करें। अगर आप किसी फंक्शन के लिए mehndi लगा रहे हैं तो mehndi हमेशा दो दिन पहले लगाएं। अगर आपको मंडे किसी फंक्शन में जाना हो तो आप सैटरडे रात को ही mehndi लगाएं। संडे दिन भर में mehndi का कलर बिल्कुल डीप हो गया होगा। मंडे आप आराम से अपना mehndi फ्लॉन्ट कर सकते हैं। तो इस diwali mehndi लगाते वक्त इन सब टिप्स का ध्यान रखें और अपना एक्सपीरियंस कमेंट में शेयर करें। Like, share, subscribe. Thank you for watching.